लग चुकी है तलब मंजिल की, अब खुद को आग में झोंकना होगा। ठोकरें कहती है मारा जाएगा, हौसला कहता है चल हट देखा जाएगा। हेलो मेरे प्यारे साथियों, मैं हरिओम पारेता आप सभी का एक बार फिर से Educational Excellence के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। हम आपके सिलेबस का सेकंड मेजर टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसका नाम है पोषण या न्यूट्रिशंस। पोषण या न्यूट्रिशंस। शरीर की वृद्धि एवं विकास हेतु, शरीर की वृद्धि और विकास के लिए निम्न छह पोषक तत्व आवश्यक होते हैं, जिनका नाम है carbohydrate, प्रोटीन, विटामिन, वसा, खनिज लवण और जल। ये शरीर की वृद्धि एवं विकास के लिए आवश्यक पोषक तत्व है जिनका हम इस चैप्टर में डिटेल से अध्ययन करने वाले हैं। तो carbohydrate, प्रोटीन, विटामिन, वसा, खनिज लवण और जल, ये संतुलित भोजन, ऐसा भोजन जिसमें ये सभी पोषक पदार्थ, ये छह पोषक पदार्थ इस रूप में हो, इस अनुपात में हो कि शरीर को कार्य करने के लिए ऊर्जा की पूर्ति हो जाए, शरीर को कार्य करने के लिए ऊर्जा मिल जाए, क्षतिग्रस्त कोशिकाओं की मरम्मत हो सके और शरीर को शारीरिक और मानसिक ऊर्जा मिल सके। तो ये सभी संतुलित भोजन यानी कि बैलेंस्ड डाइट, बैलेंस्ड डाइट कहलाती है, संतुलित भोजन कहलाता है। शरीर की वृद्धि एवं विकास के लिए ये छह पोषक तत्व आवश्यक है जिनका हम इस चैप्टर में डिटेल से स्टडी करने वाले हैं। नेक्स्ट स्लाइड। हाँ, एक ग्राम carbohydrate से कितनी ऊर्जा की प्राप्ति होती है? तो चार किलो कैलोरी। एक ग्राम carbohydrate से चार किलो कैलोरी ऊर्जा की प्राप्ति होती है और एक ग्राम प्रोटीन से चार पॉइंट दो यानी कि four point two kilo calorie ऊर्जा की पूर्ति होती है और एक ग्राम वसा से nine point three kilo calorie ऊर्जा की पूर्ति होती है। Nine point nine point three kilo calorie ऊर्जा। तो एक ग्राम carbohydrate से फोर किलो कैलोरी एनर्जी मिलती है, एक ग्राम प्रोटीन से four point two kilo calorie kilo calorie energy मिलती है और एक ग्राम वसा यानी कि फैट या लिपिड, इससे नाइन पॉइंट थ्री किलो कैलोरी ऊर्जा मिलती है। तो प्रति ग्राम, प्रति ग्राम के आधार पर शरीर को मिलने वाली ऊर्जा का जो सीक्वेंस है ये ध्यान रखना है, ये आया हुआ क्वेश्चन है। तो सबसे ज़्यादा ऊर्जा किससे मिल रही है? नाइन पॉइंट थ्री ये मिल रही है वसा से, फिर फोर पॉइंट टू ये किससे मिल रही है? प्रोटीन से, और फिर फोर ये किससे मिल रही? carbohydrate से। तो इनका ये सीक्वेंस हमें ध्यान रखना है। और फिर शरीर को मिलने वाली ऊर्जा का क्रम अगर प्रति ग्राम के आधार पर नहीं पूछा जाए और सामान्य रूप से पूछा जाए, अगर सामान्य रूप से पूछा जाए तो सर्वाधिक ऊर्जा मिलती है carbohydrate से, फिर वसा से और फिर प्रोटीन से। तो ये सीक्वेंस इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखना है और ये क्वेश्चन आया हुआ भी है। कार्यों के आधार पर भोजन के अवयव, तो ऊर्जा देने वाले कौन-कौन से अवयव हैं, शरीर का निर्माणकारी कौन-कौन से अवयव हैं और सुरक्षा प्रदान करने वाले कौन-कौन से अवयव हैं। यहाँ सुरक्षा किससे, जैसे सुरक्षा बीमारियों से, बीमारियों से, संक्रमण से। तो ऊर्जा देने वाले कौन-कौन से, प्रोटीन, carbohydrate और वसा, तीनों में ऊर्जा देने वाले, शरीर का निर्माणकारी और सुरक्षा वाले, इनमें तीनों में क्या कॉमन है, प्रोटीन। प्रोटीन तीनों में कॉमन है, मतलब प्रोटीन शरीर को ऊर्जा भी देता है, शरीर का निर्माणकारी पदार्थ भी है और सुरक्षा प्रदान करने वाला पदार्थ भी है प्रोटीन। तो तीनों में प्रोटीन कॉमन है। जिसके बाद ऊर्जा देने वाले पदार्थों में आएगा carbohydrate और वसा, और जिसके बाद शरीर का निर्माणकारी में आएगा खनिज लवण और जल। जल शरीर का निर्माणकारी पदार्थ है और एक पोषक पदार्थ है। तो खनिज लवण से ऊर्जा की प्राप्ति नहीं होती है। जिसके बाद सुरक्षा प्रदान करने वाले पोषक तत्व कौन से हैं? प्रोटीन, खनिज लवण, जल, यानी कि ये तीनों इधर सेम है, जैसे ये तीनों इधर सेम है, और सिर्फ इसमें एक और जुड़ जाएगा विटामिन। तो विटामिन से भी ऊर्जा की प्राप्ति नहीं होती है, क्योंकि विटामिन क्या है, एक सुरक्षा प्रदान करने, करने वाला पोषक तत्व है, और इसकी कमी से डेफिशिएंसी डिजीज होती है, मतलब अभाव रोग। तो सबसे पहले हम इसमें carbohydrate शुरू करते हैं। हम छह पोषक पदार्थों को पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, carbohydrate, प्रोटीन, वसा, खनिज लवण, विटामिन और जल। तो आपके सिलेबस में मेजर टॉपिक है ये, तो एक एक टॉपिक को हम इसमें छह करके पहला टॉपिक शुरू करेंगे। सबसे पहला carbohydrate. Carbohydrates.
ये क्या है? carbohydrate कार्बन के हाइड्रेट है, मतलब हाइड्रेट क्या होता है? एच टू ओ, जल का जो मॉलिक्यूल है उसको क्या कहते हैं? हाइड्रेट। और अगर ये कार्बन के साथ जुड़ जाए तो ये है कार्बन के हाइड्रेट। तो ये इसमें कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ये किस अनुपात में होते हैं? One ratio two ratio one. तो इस रेशियो में ये इसमें carbohydrate में कार्बन और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होते हैं, one ratio two ratio one. तो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, तो कार्बन के हाइड्रेट carbohydrate कहलाते हैं। तो carbohydrate भोज, भोजन ऊर्जा का सर्वाधिक होता है, मतलब 60 टू 80 परसेंट भोजन ऊर्जा का क्या होता है? carbohydrate होता है। और सबसे पहले ऊर्जा carbohydrate से ही मिलती है, क्योंकि carbohydrate का पाचन मुख गुहा में स्थित टाइलिन या एमाइलेज एंजाइम से स्टार्ट होता है। तो मुख गुहा से carbohydrate का पाचन स्टार्ट हो जाता है। तो सबसे पहले ऊर्जा carbohydrate से मिलती है, क्योंकि इसका पाचन टाइलिन या एमाइलेज एंजाइम से होता है होता है। वे carbohydrate जो जल में घुलनशील यानी कि जल में विलेय सोल्यूबल है और स्वाद में मीठे हैं, शर्करा कहलाते हैं। यानी कि वो carbohydrate जो जल में सोल्यूबल है और टेस्ट में क्या है? स्वीट, जो स्वाद में मीठे हैं और जल में घुलनशील है तो वो क्या कहलाते हैं? शर्करा यानी कि शुगर। और सभी शर्करा carbohydrate है, लेकिन सभी carbohydrate शर्करा नहीं होते। ये बात भी मैं लिख देता हूं, सभी शर्करा सभी शर्करा carbohydrate है होते हैं, लेकिन सभी carbohydrate सभी carbohydrate शर्करा नहीं होते, क्योंकि कोई carbohydrate ऐसे भी होते हैं जो जल में घुलनशील नहीं होते हैं, जैसे सेल्यूलोज। और कोई carbohydrate ऐसे भी होते हैं जो स्वाद में मीठे नहीं होते हैं, सेल्यूलोज है, स्टार्च या मंड है, हिपेरिन है। तो ऐसे सेल्यूलोज, ऐसे पॉलीसेकेराइड carbohydrate तो है लेकिन शर्करा नहीं है, लेकिन सभी शर्कराएं carbohydrate के एग्जाम्पल्स है। कृत्रिम मधुरक यानी कि आर्टिफिशियल शुगर, आर्टिफिशियल शुगर। तो इनके नाम ध्यान रखने, आर्टिफिशियल शुगर या कृत्रिम मधुरक क्या है, तो ये है सेक्रिन, थोमेटिन, एस्पार्टिन, सार्बिटोल, जाइलिटोल और एलिटेम। जैसे आपने देखा होगा शुगर के मरीजों को वो मीठा नहीं खा सकते, लेकिन अगर उनको चाय मीठी पीनी हो तो जैसे वो एक शुगर फ्री टेबलेट आती थी, अभी भी आती है, तो वो डाली जाती है। तो वो क्या है, ये प्रोटीन के बने हुए होते हैं। कृत्रिम मधुरक ये आर्टिफिशियल शुगर क्या है, प्रोटीन के बने होते हैं। ये मीठे तो होते हैं, मीठा तो करते हैं, लेकिन इनसे कैलोरी में ऊर्जा का मान नहीं बढ़ता है। क्यों? क्योंकि ये प्रोटीन के बने हुए होते हैं, इसलिए मीठे तो होते हैं लेकिन इनसे कैलोरी नहीं बढ़ती है। तो सेक्रिन, जैसे शुगर फ्री टेबलेट आती थी तो वो सेक्रिन की बनी हुई होती थी और ये शुगर से लगभग लगभग 500 गुना ज़्यादा मीठी होती है। थोमेटिन है, एस्पार्टिन है और सार्बिटोल, ये प्रथम कृत्रिम मधुरक था। प्रथम प्रथम कृत्रिम मधुरक, फर्स्ट आर्टिफिशियल शुगर कौन सा था, तो ये था सार्बिटोल। इसको जरूर ध्यान रखना, एक है जाइलिटोल और एक है एलिटेम। एलिटेम सर्वाधिक मीठा कृत्रिम शुगर यानी कि सबसे मीठा आर्टिफिशियल शुगर है, और जो शर्करा से यानी कि चीनी से 2000 गुना यानी कि टू, टू थाउजेंड टाइम ज़्यादा स्वीट है, यानी कि ज़्यादा मीठा है। तो ये सबसे मीठा, सबसे मीठा कृत्रिम मधुरक। और इतना मीठा क्यों है ये? क्योंकि इसमें एस्पार्टिक एसिड होता है, इसमें होता है एस्पार्टिक अम्ल। तो ये आर्टिफिशियल शुगर है जिसमें सेक्रिन, थोमेटिन, एस्पार्टिन, सार्बिटोल, जाइलिटोल और एलिटेम। एलिटेम सबसे मीठा कृत्रिम मधुरक है और सार्बिटोल प्रथम कृत्रिम मधुरक है। तो हमने पढ़ा carbohydrate जो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जिसमें one ratio two ratio one में हो तो वो कार्बन carbohydrate है, यानी कि ये कार्बन के हाइड्रेट है। और ये carbohydrate जो है ये भोजन ऊर्जा का सर्वाधिक यानी कि साठ, सिक्सटी टू एटी परसेंट होता है। और सबसे पहले ऊर्जा carbohydrate से मिलती है क्योंकि carbohydrate का पाचन मुख्य गुहा में स्थित टाइलिन या एंजा-, एमाइलेज एंजाइम से होता है। वे carbohydrate जो जल में घुलनशील यानी कि वाटर सोल्यूबल और स्वाद में यानी कि टेस्ट में स्वीट होते हैं, शर्करा कहलाते हैं यानी कि शुगर।
शुगर कहलाते हैं। आर्टिफिशियल शुगर यानी कि कृत्रिम मधुरक, तो इनके एग्जाम्पल याद रखने। इन्हें आर्टिफिशियल क्यों कहते हैं? क्योंकि ये मीठा तो करती है लेकिन ये प्रोटीन की बनी हुई होती है और इन इनसे शुगर का लेवल नहीं बढ़ता है। तो इनके एग्जाम्पल ध्यान रखने हैं। अब carbohydrate का हम डिवाइडेशन पढ़ेंगे, यानी कि carbohydrate को हम कैसे डिवाइड कर सकते हैं। हम्म। Carbohydrate को हम तीन भागों में बांटकर पढ़ेंगे, जैसे मोनोसेकेराइड, डाइसेकेराइड और पॉलीसेकेराइड। मोनोसेकेराइड में एक लक इकाई होती है ग्लूकोज, और ग्लूकोज ग्लूकोज के ये आइसोमर है ग्लूकोज, फ्रक्टोज या गैलेक्टोज। और डाइसेकेराइड जिसमें ग्लूकोज की दो इकाइयां, ग्लूकोज या ग्लूकोज के आइसोमर की दो इकाइयां मिलकर डाइसेकेराइड बनाती है और बहुत सारी इकाइयां मिलकर पॉलीसेकेराइड का निर्माण करती है। तो डाइसेकेराइड के एग्जाम्पल है माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज। अब पॉलीसेकेराइड देखें तो इनके एग्जाम्पल में आएगा स्टार्च, ग्लाइकोजन, सेल्यूलोज और हिपेरिन। तो ये इनका एक डिवाइडेशन है। अब हम इनको एक एक को डिटेल में पढ़ेंगे। तो जैसे जैसे ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, गैलेक्टोज है, इन तीनों का जो फॉर्मूला है, इन तीनों का जो फॉर्मूला है वो है C six H twelve O six. इनका फॉर्मूला ध्यान रखना है C six H twelve O six. अब जब ग्लूकोज की दो इकाइयां मिलेगी C six H twelve O six plus C six H twelve O six, तो वन वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकलेगा और C twelve H twenty two O eleven, तो ये सुक्रो ये माल्टोज, सुक्रोज या लैक्टोज का फॉर्मूला बन जाएगा। C C twelve H twenty two O eleven, ये फॉर्मूला भी हमें ध्यान रखना है। तो ये डाइसेकेराइड और इसके एग्जाम्पल, ये फर्स्ट एग्जाम्पल, ये सेकंड एग्जाम्पल और ये थर्ड एग्जाम्पल, इनके एग्जाम्पल ध्यान रखने हैं। अब हम इनका ये क्लासिफिकेशन देखा हमने बड़ा बड़ा, अब इनका हम एक एक, जैसे ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, गैलेक्टोज है, इनको सबको हम थोड़ा डिटेल में देखते हैं, इनके अदर नेम वगैरह सब कुछ। तो सबसे पहले हम देखेंगे मोनोसेकेराइड। मोनोसेकेराइड ये सबसे सरलतम carbohydrate होते हैं जो जल में घुलनशील होते हैं और स्वाद में मीठे होते हैं।
सबसे पहले हम इसका एग्जाम्पल देखेंगे ग्लूकोज। तो ग्लूकोज का सूत्र हमने देखा था C six H twelve O six. इसके अदर नेम में क्या क्या आता है, इसको कहते हैं द्राक्ष शर्करा, यानी कि ग्लूकोज क्या है, ग्लूकोज एक डेक्सट्रोज है और ग्लूकोज सबसे सरल शर्करा है और इसको रक्त शर्करा यानी कि ब्लड शुगर, ब्लड शुगर कहते हैं। जैसे मधुमेह के मरीजों को यानी कि शुगर के रोगियों को ब्लड शुगर हो जाती है, जैसे शुगर का लेवल जब सिक्सटी टू हंड्रेड मिली मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर, अगर ये, ये एक नॉर्मल लेवल होता है और खाने के बाद, खाने के बाद लेवल होता है one twenty to one forty milligram प्रति डेसीलीटर। अगर ये है खाने के बाद, इस रेंज को याद रख सकते हैं आप खाने से पहले। अगर इससे ज़्यादा शुगर कम है या इससे ज़्यादा है तो वो मधुमेह का रोगी होता है और उसको उस हिसाब से फिर ट्रीट किया जाएगा, उस हिसाब से उसका ट्रीटमेंट किया जाएगा। यानी कि ग्लूकोज की मात्रा ब्लड में कितनी होनी चाहिए, खाने से पहले 60 टू 100 मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर और खाने के बाद 120 टू 140 मिलीग्राम पर डेसीलीटर। तो ये ब्लड शुगर है ग्लूकोज, और इसको अंगूर शर्करा या ग्रेप्स शुगर, इसको ग्रेप्स शुगर भी कहा जाता है। ये शरीर का प्रमुख ऊर्जादायी पदार्थ है। जैसे आपने देखा होगा जब खिलाड़ी दौड़ते हैं तो उनको ग्लूकोज दिया जाता है। जब कोई किसी व्यक्ति का एक्सीडेंट हो जाए या कोई व्यक्ति जब हॉस्पिटल में जाता है तो सबसे पहले उसको ग्लूकोज की बोतल चढ़ाई जाती है। तो ये प्रमुख ऊर्जादायी पदार्थ है जो सबसे जल्दी, सबसे फास्ट एनर्जी देता है, तो carbohydrate देता है और carbohydrate में भी ग्लूकोज देता है। नेक्स्ट देखेंगे हम फ्रक्टोज। तो फ्रक्टोज का भी सूत्र यही है, ये सिर्फ और सिर्फ आइसोमर्स हैं जिनमें OH की स्थिति के आधार पर इन्हें ग्लूकोज, फ्रक्टोज और गैलेक्टोज में डिवाइड किया गया है। तो फ्रक्टोज क्या है, तो फ्रक्टोज एक फल शर्करा है जिसे शहद की शर्करा कहते हैं, और ये सबसे मीठा carbohydrate या सबसे मीठा शर्करा, सबसे मीठी शर्करा, इसे फल शर्करा भी कहते हैं। थोड़ा ध्यान रखना, ये क्वेश्चन भी आया हुआ है। तो फल शर्करा है तो फ्रक्टोज, इसे शहद की शर्करा भी कहते हैं। ये सबसे मीठा carbohydrate है और सबसे मीठी शर्करा भी फ्रक्टोज है। नेक्स्ट देखेंगे गैलेक्टोज। तो गैलेक्टोज भी इसका आइसोमर है, इसे तंत्रिका या मस्तिष्क की शर्करा यानी कि ब्रेन शुगर, इसे ब्रेन शुगर कहा जाता है। ये स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाई जाती। जैसे आपसे पूछा जाए निम्न में से कौन सी शर्करा है जो स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाई जाती, और ये आपके ऑप्शन दिए जाए ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज और सुक्रोज, तो आपका आंसर होगा गैलेक्टोज। गैलेक्टोज को तंत्रिका या मस्तिष्क की शुगर कहते हैं और ये स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाई जाती है। तो ध्यान रखना, हमने मोनोसेकेराइड में देखा सबसे पहले ग्लूकोज, फ्रक्टोज और गैलेक्टोज, इनका सूत्र भी ध्यान रखना है। फॉर्मूला तो सबका सेम है, सिर्फ और सिर्फ ये आइसोमर्स हैं और इनके अदर नेम ध्यान रखने हैं, अदर नेम से भी क्वेश्चन आता है। जैसे दास्क शर्करा यानी ग्लूकोज है, ग्लूकोज एक डेक्सट्रोज है और ये सबसे सरल शर्करा है जिसको रक्त शर्करा यानी कि ब्लड शुगर कहते हैं। ये अंगूर की शर्करा है यानी कि ग्रेप्स शुगर। ये शरीर का प्रमुख ऊर्जादायी पदार्थ होता है, कौन सा? ग्लूकोज। फिर हमने पढ़ा फ्रक्टोज। फ्रक्टोज एक फल शर्करा है जिसे शहद की शर्करा कहते हैं और ये सबसे मीठा carbohydrate है। फिर आता है गैलेक्टोज। गैलेक्टोज को तंत्रिका या मस्तिष्क की शर्करा कहते हैं यानी कि ब्रेन शुगर, और ये स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाई जाती है। अब हम देखेंगे डाइसेकेराइड। ये भी स्वाद में मीठे होते हैं और ये भी जल में विलेय यानी कि वाटर सोल्यूबल और टेस्ट में स्वीट होते हैं। तो इनके एग्जाम्पल देखेंगे माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज। तो जैसे मैंने बताया था ग्लूकोज की दो इकाइयां जुड़ेगी तो वो बनेगा माल्टोज, और माल्टोज को हम माल्ट शर्करा भी कहते हैं और ये अंकुरित बीजों में सर्वाधिक पाई जाती है, जैसे मक्का, गेहूं वगैरह में अंकुरित बीजों में सर्वाधिक पाई जाती है, तो वो माल्टोज है। ग्लूकोज के दो अणुओं के मिलने से कौन सी शर्करा का निर्माण होता है, तो वो है माल्टोज। ये किस किस से बन रहे हैं ये ध्यान रखना बहुत जरूरी है, जिसमें सभी में ग्लूकोज तो कॉमन ही है, यहाँ भी ग्लूकोज कॉमन है और यहाँ भी ग्लूकोज कॉमन है, लेकिन अगर ग्लूकोज में ग्लूकोज जुड़े तो वो माल्टोज होता है, ग्लूकोज में अगर फ्रक्टोज जुड़े तो वो सुक्रोज होता है, ग्लूकोज में अगर गैलेक्टोज जुड़े तो वो लैक्टोज होता है। ये विशेष रूप से ध्यान रखने की बात है। तो सुक्रोज के अदर नेम में देखेंगे तो इसको इक्षु शर्करा या गन्ने की शर्करा यानी कि केन शुगर, इसको कहते हैं केन शुगर या टेबल शर्करा या प्रतीप शर्करा यानी कि इनवर्स, इनवर्स शुगर। यह है व्यावसायिक शर्करा या रसोई घर की शर्करा, इसके अन्य नाम है, तो ध्यान रखेंगे। इसके अदर नेम इक्षु या गन्ने की शर्करा यानी कि केन शुगर, इसे टेबल की शर्करा भी कहा जाता है, किसे? सुक्रोज को, और इसे प्रतीप शर्करा या व्यवसायिक शर्करा या रसोई घर की शर्करा भी कहा जाता है। अब देखेंगे लैक्टोज। लैक्टोज में क्या होता है, ये ग्लूकोज के साथ जब गैलेक्टोज जुड़ता है तो वो लैक्टोज कहलाता है। और इन सभी का सूत्र जो मैंने बताया था अभी C twelve H twenty two O eleven, ये सारे आइसोमर हैं, इन सभी का सूत्र कॉमन है, सेम टू सेम। तो ये लैक्टोज है, ये दुग्ध शर्करा यानी कि मिल्क शुगर, ये मिल्क शुगर कहलाती है। ये दूध में पाई जाती है और दूध में लैक्टोबैसिलस जीवाणु पाया जाता है जो दूध को दही, दही में बदल देता है। ये दही में पाया जाता है दरअसल, जो दूध को दही में बदलता है लैक्टोबैसिलस जीवाणु। और मांसपेशियों में जब हम कार्य करते हैं, तेजी से दौड़ते हैं, तो मांसपेशियों में लैक्टिक अम्ल के जमाव के कारण थकान होती है। ये बात भी विशेष रूप से ध्यान रखनी है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो हमने देखा डाइसेकेराइड में ये भी स्वाद में मीठे होते हैं और वाटर सोल्यूबल होते हैं। इनके एग्जाम्पल में मैंने दे-, देखा माल्टोज, इसे माल्ट शर्करा कहते हैं। ग्लूकोज में जब ग्लूकोज की एक अन्य इकाई जुड़ती है तो माल्टोज का निर्माण होता है और ये अंकुरित बीजों में जैसे मक्का, गेहूं, इनमें पाया जाता है। फिर हमने देखा सुक्रोज, जब ग्लूकोज में फ्रक्टोज की एक इकाई जुड़ती है तो वो सुक्रोज कहलाता है और इसे गन्ने की शर्करा या टेबल शर्करा या प्रतीप शर्करा या रसोई घर की शर्करा या व्यावसायिक शर्करा भी कहा जाता है। फिर हमने देखा लैक्टोज, इसका थर्ड एग्जाम्पल, जब ग्लूकोज के साथ गैलेक्टोज की एक इकाई जुड़ती है तब लैक्टोज बनता है और इसे दुग्ध की शर्करा यानी कि मिल्क शुगर कहते हैं। अब हम देखेंगे पॉलीसेकेराइड। जब ग्लूकोज की बहुत सारी इकाइयां आपस में मिलती है तब पॉलीसेकेराइड का निर्माण होता है और ये स्वाद में मीठे नहीं होते हैं और वाटर सोल्यूबल भी नहीं होते हैं। दैट मीन्स ये शर्करा ही नहीं होते हैं। पॉलीसेकेराइड शर्करा नहीं होते हैं क्योंकि ये स्वाद में मीठे नहीं होते हैं और वाटर सोल्यूबल नहीं होते हैं, इसलिए ये शर्करा ही नहीं होते हैं। इनके एग्जाम्पल में फर्स्ट आएगा स्टार्च या मंड। तो पादपों में carbohydrate का सं-, संचय किसके रूप में होता है? स्टार्च या मंड के रूप में होता है। ये क्वेश्चन भी ध्यान रखना है, आया हुआ क्वेश्चन है, आगे भी आ सकता है। तो हम ध्यान रखेंगे कि पादपों में carbohydrate का संग्रहण या संचय यानी कि स्टोर किसके रूप में होता है? तो स्टार्च या मंड के रूप में होता है। किसमें? प्लांट्स में। और एनिमल्स में किसके रूप में होता है? ग्लाइकोजन के रूप में। जंतुओं में carbohydrate का जंतुओं में carbohydrate का संचय या संग्रहण, तो ये किसके रूप में होता है? ग्लाइकोजन के रूप में। और फिर हम देखेंगे सेलुलोज। तो सेल्यूलोज ये पादप की कोशिका भित्ति का निर्माण करता है सेलुलोज। और जैसे जो रूमेनोइड्स है उनमें अपेंडिक्स पाया जाता है जो सेलुलोज के पाचन करने में सहायक होता है। रूमेनोइड्स मतलब जो चारा या घास खाते हैं ऐसे जानवरों में अपेंडिक्स पाया जाता है जो सेलुलोज का पाचन करने में सहायक होता है। तो सेल्यूलोज क्या है? सेल्यूलोज प्रकृति में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक पदार्थ है। अगर आपसे पूछा जाए प्रकृति में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक पदार्थ कौन सा है, आपको ऑप्शन दे दिया जाए स्टार्च, मंड, सेल्यूलोज, ग्लाइकोजन, तो आपका आंसर होगा सेल्यूलोज। और मनुष्य के द्वारा सेलुलोज का प्रयोग करते हुए रेयोन रेशा बनाया गया है। सेलुलोज का यूज करते हुए रेयोन रेशा बनाया गया है। तो हमने पॉलीसेकेराइड में देखा ये स्वाद में मीठे नहीं होते हैं और वाटर सोल्यूबल भी नहीं होते हैं, that means ये शुगर ही नहीं होते हैं। फर्स्ट एग्जांपल हमने देखा स्टार्च या मंड, तो पादपों में यानी कि प्लांट्स, प्लांट्स में carbohydrate का संचय या संग्रहण किसके रूप में? स्टार्च या मंड के रूप में। और जंतुओं में ग्लाइकोजन के रूप में। और सेल्यूलोज जो हमने देखा तो ये पादपों की, पादपों की कोशिका भित्ति का निर्माण करता है और कोशिका भित्ति पादपों का एक बाहरी आवरण होती है जिसका निर्माण सेल्यूलोज से होता है और प्रकृति में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बनिक पदार्थ है सेलुलोज। और मनुष्य ने सेलुलोज का प्रयोग करते हुए कृत्रिम रेशा यानी कि रेयोन रेशा बनाया गया है। तो हम देखेंगे carbohydrate के सोर्स। Carbohydrate के सोर्स मतलब carbohydrate की प्राप्ति हमें कहाँ से होती है? तो मेन carbohydrate की प्राप्ति होती है अनाज से, यानी कि गेहूं, मक्का, इनसे। जैसे गेहूं, मक्का, इनके अलावा दूध, आलू यानी कि पटेटो एंड शुगर पटेटो, आलू और शक्करकंद, इनसे carbohydrate की प्राप्ति होती है। तो carbohydrate के मुख्य स्रोतों में मिल्स आते हैं यानी कि अनाज। और carbohydrate के फंक्शन क्या है, मतलब इनके कार्य क्या है? मुख्य रूप से शरीर को सबसे पहले ऊर्जा जो मिलती है वो carbohydrate से मिलती है। और ये आरएनए, डीएनए, डीएनए आरएनए के घटक यानी कि ये डीएनए आरएनए के कंपोनेंट्स होते हैं। प्रोटीन एवं वसा को संग्रहित ईंधन के रूप में बनाए रखने में सहायक होते हैं। जब शरीर में carbohydrate की कमी हो जाती है तो शरीर में ऑटोमेटिकली सिस्टम होता है जिससे प्रोटीन, प्रोटीन से ऊर्जा प्राप्त होने लगती है। जब प्रोटीन की कमी होने लगती है तो वसा से यानी कि लिपिड या फैट्स से एनर्जी शरीर को मिलने लगती है। तो carbohydrate होते हैं, जब carbohydrate से शरीर को एनर्जी मिल जाती है तो प्रोटीन और वसा उनका हमारे शरीर में स्टोर होता रहता है।
और carbohydrate की कमी से क्या होता है? तो हाइपोग्लाइसीमिया हो जाता है। carbohydrate की कमी से होता है हाइपोग्लाइसीमिया, जिसमें क्या होता है, शरीर में ग्लूकोज की कमी हो जाती है, यानी कि शर्करा या ग्लूकोज की कमी हो जाती है, जिससे क्या होता है, जिससे चक्कर आने लगते हैं, थकान होती है और वोमिटिंग भी हो सकती है। तो carbohydrate की कमी से कौन सा रोग? हाइपोग्लाइसीमिया रोग। और हमने नोट लगा के एक चीज देखी, एक किसी विलयन में शर्करा का मापन किससे किया जाता है? सेकेरीमीटर से। तो ये एक यंत्र है जो किसी भी विलयन में, किसी भी सॉल्यूशन में शुगर का मेजरमेंट करना हो तो सेकेरीमीटर से हम कर सकते हैं। तो हमने देखा carbohydrate के सोर्स क्या है, तो ये है अनाज, दूध, आलू और शकरकंद, ये carbohydrate के सोर्स हैं। फिर हमने इनके फंक्शन देखा, तो शरीर को सबसे पहले ऊर्जा किससे मिलती है? तो carbohydrate से मिलती है। ये डीएनए आरएनए के घटक होते हैं और प्रोटीन एवं वसा की संग्रहित ईंधन के रूप में बनाए रखने में सहायक होते हैं। फिर हमने देखा carbohydrate की कमी से कौन सा रोग, तो हाइपोग्लाइसीमिया रोग हो जाता है, जिसमें शरीर में ग्लूकोज की मात्रा में कमी हो जाती है और जिसे चक्कर आना, वोमिटिंग होना आदि हो सकता है। फिर हमने नोट लगा के लिखा कि किसी भी विलयन में अगर शर्करा का मापन करना हो तो कौन सा यंत्र, तो सेकेरीमीटर का यूज किया जाएगा। दोस्तों आज हमने पढ़ा आपके सिलेबस का सेकंड मेजर टॉपिक जो है पोषण यानी कि न्यूट्रिशंस। तो उसमें हमने carbohydrate देखा, carbohydrate का क्लासिफिकेशन देखा, फिर सारे carbohydrate को हमने डिटेल से पढ़ा। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे प्रोटीन, विटामिन, खनिज लवण, जल और वसा। तो आपके सिलेबस का एक मेजर टॉपिक है, इसमें आज एक टॉपिक कंप्लीट हो चुका है carbohydrate. तो wish you all the best, bye bye.